हेलो माई सोर सिस्टर्स एन ब्रेदर्स कैसे हो आप सब उम्मीद करती हूँ आप सब भी खुश होंगे मैं भी आप ही की तरह एक डिवाइन फेमिनाइन हूँ और रादा कृष्णा सोल परपस पैन की एक स्टूटेंट हूँ मैं आपको अपना एक छोटा सा एक्स्पिरिंस शेयर करना चाहती हूँ सब में पहले तो मैं अपने खुट का शुक्रिया दा करना चाहती हूँ ठैंक यू सो मच अला जो आपने हमें ये ट्वीन जर्नी दी आपने हमको हमें हमसे ही मिलाया थेंकि सो मच अल्ला थेंकि सो मच अर थेंकि सो मच अल्ला आपने हमें रादा कृष्णा सोल परपस वाले मैम से मिलाया मैम हमारे लिए एक एंजल्स की तरह है मैम के बारे में हम जितना भी बूले ना बहुत कम है मेम हमें हमेशा हमारे हर दिन हमें protection देते है हर दिन हमारे हर सुक में हर दुक में हमारे साथ रहते है मैने भी मेम से negativity रिमूट कर meditation लिया है और यकीन मानीए मैं ये meditation रोज करती हूँ ये protection मैं रोज लेती हूँ और उस meditation से हमारे जिन्दगी में बहुत से बदला हो गए हमारे husband में बदला हो गए हमारे husband में बहुत जादा हमने सुचा भी नहीं था इतना वो change हो गए इससे मैं बहुत खुश हूँ आप आप सुचोंगे कि बदलाव से husband में या अपने कार्विक में या soulmate में होते हैं तो ऐसा नहीं है बदलाव हमारे DM में भी होते हैं मैं आपको अपना experience शेर करती हो गया मेरी जनी 2019 से शुरू हुई और मेरे DM के पास दो नमबर है तो एक नमबर से जूर के महिने में मुझे सीफ ऐसे message आते थे तो मुझे यकीन नहीं होता था यह हैं ऐसे कैसे message आ रहे हैं हो सकता है हमारे DM हमारा taste ले रहे होंगे लेकिन हम trigger हो जाते थे हमारे God हमारा taste लेते थे हम trigger हो जाते थे 2020 में भी हमारे हमको बहुत जादा गंदेवर बोले गए हम इतना रोते थे इतना रोते थे कि कैसे होता है हम जिससे इतना प्यार करते हों हमें इतना गंदा कैसे बोल सकता है अग 2021 चून का महन आया हमें डर था हम सही में डर रहे थे क्या अभी भी हमें trigger किया जाएगा लेकिन यकीन मानिये हमारे DM ने हमें जून के महने में एक भी message नहीं किया कॉल आया मुझे जो नंबर से message आते थे जिससे में trigger होती थी 2020 के बाद 2021 में जून में ही एक साल बाद मुझे call आया वो नंबर से मैंने रिस्यू नहीं किया रिस्यू भी ने किया और नहीं मैंने वो number पर message दाले मैं message तो दालती ही नहीं थी किके मैं trigger हो जाती थी नहीं दालती थी लेकिन मैंने ना return भी call नहीं किया मैंने देखा ये number से आया है जो उनका महेना है अब मुझे पक का यकिन था कि नहीं मुझे अब trigger किया जाएगा DM के तरब से लेकिन मुझे ट्रिगर ही नहीं हुआ और मैं ट्रिगर नहीं हुई तो मैं खुश हूँ मैं सैड नहीं हूँ सैड नहीं मुझे ना इनर वर्क करने के लिए रोका जाता था मैं इनर वर्क करी नहीं पाती थी लेकिन हम अपने डियम को कभी नहीं छोड़ सकते हम अनकंडिशनल उनसे प्यार करती जाते हैं इसलिए मेरे यह महने में मुझे नहीं मिला ट्रिगर और मैं अपना इनर वक कर रही हूं मैम के साथ हां मुझे टाइम नहीं मिलता मेरा टाइम एड़्जेस नहीं हो पाता हमारे मायम ने हमारे लिए इतनी सुविदा कर दिये हैं कि हम रिकॉर्डिंग से हम कर सकते हैं तो मैं अपना इनर वक रिकॉर्डिंग से करती हूं बहुत कम है मैं में के साथ हाँ लेकिन अपडेट जरूर देती हूं मैं को के मैं कर रहे हूं और इस वक्त मैं हैपी हूं मैं खुश हूं तो वह सीप मेरे मैं के वज़े से और मेरे गौट के वज़े से अगर सही में मैं ये मेडिटेशन नहीं लेती न तो शायद मुझे ट्रिगर होता और मैं मानती हूं कि ये मेडिटेशन जो मैं निगेटिविटीस का कर रही हूं रोज कर रही हूं इसी वज़े से मुझे ये महिने में मुझे डियम से ट्रिगर नहीं मिला और अब हम डियम के बात नहीं किया तो हमारे DM के मैसेज आ जाते हैं कि कैसे हो तो हम सिप उसका reply करते हैं क्योंकि हमारे मैम ने कहा है DM को जादा परिशान नहीं करना DM लोग भाग जाते हैं तो हम मैम की बात मानते हैं Detachment में रहते हैं इसलिए हमारे DM हमारे हमारी कीयर करते हैं हमसे पूozते हैं क्या आप कैसे हूं हम उसी में खुश हो जाते हैं कि शादी करना ही हमारे शानी में शादी करना ही अपना परपस नहीं है हमें तो DM के साथ अपना सोट परपस शुरू करना है इसलिए मैं जिसना भी अपने कोट का मैं शुक्रियादा करूँ तो वो बहुत कम है हमें तो बहुत खुशी है कि हमें हमारे अल्ला ने यह जर्नी दी हमें अपने आप से मिलाया हमें खुश्क रहना सी काया हमारे अल्ला ने हमें रादा कृष्णा सोल पर पस्वावे मैम से मिलाया और थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच मैम जो आप हमारे गुरू थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच मैम लब यू मैम लब य थेंक यू निवर्स थेंक यू ना सेंक के सो उन इक देंक के सो निवर्स में जो आपने हां यह ट्विंज नी थे